हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सुनील और एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं अपने इस YouTube चैनल पर। दोस्तों आज का यह वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने YouTube videos के लिए thumbnail कैसे बना सकते हैं। जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, मैं अपने वीडियोस के लिए thumbnail कुछ इस तरह से बनाया हूं। ये सब आप कैसे कर सकते हैं, आप अपने YouTube चैनल के लिए कैसे इस तरह से logo बना सकते हैं, इस तरह से channel art कैसे बना सकते हैं, वो भी सिर्फ एक वेबसाइट के माध्यम से सिर्फ क्लिक क्लिक करके आप ये सारा कुछ क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं, आप अपने चैनल के लिए बना सकते हैं, जिससे आपका चैनल थोड़ा प्रोफेशनली लगेगा। तो चलिए आज के यह इंटरेस्टिंग वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है C A N V A Canva और इसे इंटर कर देंगे। इसके बाद आपके सामने जो पहला रिजल्ट खुल के आएगा W W W dot Canva dot com. यदि आप इस वेबसाइट पर पहली बार आए हैं तो आपको पहले इस पर अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। यदि आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको अकाउंट क्रिएट करने का ऑप्शन आएगा। आप अपना अकाउंट गूगल, फेसबुक या फिर ईमेल के थ्रू कर सकते हैं। एक बार जब अपना अकाउंट आप यहाँ पर क्रिएट कर लेंगे Canva डॉट कॉम पर, इसके बाद आप जब इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक इस तरह का कुछ इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑल your designs दिखा रहा है, मतलब मैं जो भी डिज़ाइन किया हूँ, आर्ट, channel art या फिर thumbnail वगैरह, तो यहाँ पर मैं देख सकता हूँ। बाकी नीचे भी बहुत सारे ऑप्शन हैं, इनका आज हम यूज़ नहीं करेंगे। आज के इस वीडियो में हम channel art, logo और thumbnail वगैरह बनाना सीखेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शन हैं, सोशल मीडियाज़, इवेंट्स, मार्केटिंग, बहुत सारे आप यहाँ पर बैनर वगैरह बना सकते हैं, thumbnail वगैरह। तो चलिए यहाँ पर मैं क्रिएट करता हूँ। आप यहाँ पर कस्टम भी कर सकते हैं या फिर logo यहाँ पर आप देख सकते हैं 500 500 पिक्सल का logo, YouTube channel art बना सकते हैं, जो कि आप यहाँ पर साइज भी देख सकते हैं साइड में। यहाँ पर thumbnail का ऑप्शन है और नीचे भी बहुत सारे ऑप्शन हैं आपके पास। इन तीनों के अलावा नीचे आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं, फेसबुक, इंस्टाग्राम और मतलब दुनिया भर का यहाँ पर दिया हुआ है आपके सामने। तो हमको यहाँ पर सिर्फ तीन काम करना है, logo, channel art और YouTube बनाना है, YouTube thumbnail बनाना है। ठीक है, तो यहाँ पर कस्टम भी कर सकते हैं आप। कस्टम में यहाँ पर विड्थ और हाइट डालेंगे और पिक्सल में यहाँ पर रहेगा, तो आप अपने से क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन हम यहाँ पर जो बाय डिफ़ॉल्ट दिया हुआ है वो चीज़ सेलेक्ट करेंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर YouTube thumbnail पर क्लिक करता हूँ और इसका जो एक्चुअल साइज होता है thumbnail का वो यहाँ पर बारह सौ अस्सी इंटू सेवन ट्वेंटी पिक्सल में यहाँ पर आपके सामने जो एक YouTube thumbnail का स्टैंडर्ड साइज़ होता है वो यहाँ पर आपके सामने बन गया है। अब इस पर आप टेम्पलेट को सेलेक्ट रहने देंगे और कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट कर लेंगे। अब मान लो मैंने ये सेलेक्ट किया टेम्पलेट और इसे मैं क्लिक करके कोई भी टेक्स्ट को एडिट कर सकता हूँ, इमेज को हटा सकता हूँ और अपना इमेज लगा सकता हूँ। लेकिन इसको अभी हम नहीं करेंगे, एक सिंपल और बेसिक चीज़ सिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पर ऐड किए तो सेम साइज का यहाँ पर नीचे भी बन गया, इसे डिलीट करेंगे और यहाँ पर फिर से वही फ्रेश अपना पेज ओपन हो गया है, बन गया है एक ढांचा। अब इसमें हम लोग क्या करेंगे, एलिमेंट्स को मतलब टेम्पलेट्स को नहीं लेंगे, हम यहाँ पर अपना खुद का इमेज यूज करेंगे। यहाँ पर से अपलोड में जाएंगे और यहाँ से आप देख सकते हैं कोई भी अपना इमेज यहाँ से अपलोड कर सकते हैं कंप्यूटर में जो भी है आपके। तो यहाँ पर अपलोड करेंगे इमेज को और कोई भी इमेज यूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं मान लो ये वाला अपना logo यूज़ करना चाहता हूँ thumbnail में, तो इसे साइज़ किया थोड़ा छोटा और यहाँ पर मैं लगाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर ले जाके ड्रैग करके छोड़ दिया। अब कोई भी और इमेज ले सकते हैं, मान लो ये वाला इमेज लिया मैं और यहाँ से ड्रैग किया, इसे थोड़ा सा खींचा और बड़ा कर लिया। अब कुछ इस तरह से आपके सामने thumbnail बन रहा है। तो यहाँ पर आप जितना अधिक सीखेंगे, देखिए अब ये क्या हो रहा है, ये पीछे इस मतलब जो ये वाला इमेज है उसके पीछे छिप रहा है, ठीक है। तो इसको फ्रंट में लाने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पर पोजीशनिंग करेंगे, इसका पोजीशन चेंज करेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पर पोजीशन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद फॉरवर्ड पर क्लिक करेंगे तो वो ऊपर में आ जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर में आ गया है। तो इस तरह से आप चेंज कर सकते हैं इसके पोजीशन को और यहाँ पर आप इसके ट्रांसपेरेंसी को भी कम कर सकते हैं इस तरह से। तो आपको जिस टाइप से चाहिए thumbnail में वो आप यहाँ पर क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं अपना। चलिए मैं यहाँ पर कुछ फ़ोटोज़ पर क्लिक करता हूँ और आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कि किस किस टाइप के फ़ोटोज़ आपको मिलते हैं। देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे फ्री के इमेजेस आपको यूज़ करने के लिए मिल रहे हैं। आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं कि आपको कौन सा इमेज चाहिए। मान लो कि मैं, मुझे मनी का इमेज चाहिए तो मैं सर्च किया मनी और यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग टाइप से बहुत सारे मनी के इमेजेस खुल के आ गए हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं ये फ्री वाले हैं सब और ये प्रो है, मतलब इसके लिए पैसा देना होगा, और बाकी जो फ्री है उसको आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं इस पर क्लिक किया, फ्री वाला है तो, और इसे रिसाइज किया थोड़ा सा और इसे अपने हिसाब से ऊपर या नीचे ड्रैग ड्रॉप करके लगा सकता हूँ। तो इस तरह से आप भी अपने जो ज़रूरत का इमेज है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं इमेज में। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इतना करने के बाद चलिए मैं इसको हटा देता हूँ थोड़ा साइड में। अब यहाँ पर आप एलिमेंट्स यूज़ कर सकते हैं। एलिमेंट्स में आप क्या यूज़ कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर फेसबुक, YouTube का logo है, ये एरो का निशान है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं एरो पर क्लिक किया तो यहाँ पर एरो का साइन आ गया और इससे आप कलर चेंज कर सकते हैं, यहाँ से कोई भी कलर चाहिए तो। तो ये सारा कुछ आप यहाँ पर कर सकते हैं। यदि आपको कोई अलग से एलिमेंट्स चाहिए तो आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। मान लो मैं इंस्टाग्राम का एलिमेंट यूज़ करना चाहता हूँ तो यहाँ पर इंस्टाग्राम टाइप किया और सर्च किया तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारे इंस्टाग्राम के logo आ गए हैं। अब यहाँ पर फ्री के हैं तो जो फ्री का है उसे हम यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसको इंस्टाग्राम पर क्लिक किया, दो बार क्लिक किया तो दो इंस्टाग्राम यहाँ पर आ गया। एक चाहे तो आप डिलीट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इंस्टाग्राम का logo कुछ इस तरह से यूज़ कर रहा हूँ। आप भी अपने ज़रूरत के हिसाब से कुछ भी यहाँ पर एलिमेंट्स यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर टेक्स्ट में आते हैं, आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा बहुत सारे टेक्स्ट स्टाइल, जो कि ये नॉर्मल है और बाकी नीचे भी बहुत सारे स्टाइल में यहाँ पर आपको टेक्स्ट देखने को मिल जाता है। आप कोई भी टेक्स्ट यूज़ कर सकते हैं। चलिए मैं यहाँ पर एक सिंपल वाला bold colour, bold heading type का यूज़ कर सकता हूँ, कर रहा हूँ ये वाला टेक्स्ट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से लिख के आ रहा है। चलिए मैं यहाँ पर लिख लिया how to make money और इसे मैं थोड़ा सा बड़ा कर लेता हूँ खींच के ताकि दो लाइन में आ जाए। और इसे मैं ड्रैग ड्रॉप कर सकता हूँ यहाँ से पकड़ के ऊपर या नीचे, यहाँ जहाँ भी लगाना हो मुझे। चलिए मैं यहाँ पर छोड़ देता हूँ। अभी मैं ये कोई thumbnail नहीं बना रहा हूँ, आपको मैं जो thumbnail बनाया हूँ उसे भी दिखाऊँगा थोड़ी देर बाद। अब यहाँ पर आप इसका कलर चेंज कर सकते हैं यहाँ से, तो ये सारा कुछ आप कर सकते हैं। यहाँ पर मैं ये दिखाना चाहता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप बैकग्राउंड भी सिलेक्ट कर सकते हैं, बहुत सारा कुछ यहाँ पर कर सकते हैं आप। तो अब मैं आपको अपना खुद का जो डायग्राम किया हुआ है मैं उसको भी दिखाऊंगा थोड़ी देर बाद। यहाँ पर स्क्वायर सर्च करता हूँ और इसको बॉर्डर सेट कर लेता हूँ। तो मान लो ये वाला बॉर्डर मुझे चाहिए तो इस पर क्लिक किया, अब इसे मैं ड्रैग किया कोने में और उसके बाद इसे खींच के थोड़ा सा स्केल अप कर लिया ऊपर और नीचे, ठीक है। अब यहाँ पर आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं। तो मान लो मैं ब्लैक किया, अब इसका देख सकते हैं थोड़ा अच्छा दिखने लगा इसका बॉर्डर। तो इस तरह से आप भी अपने thumbnail के लिए क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ जो मैं खुद डिज़ाइन किया हुआ हूँ thumbnail वगैरह, अपना logo वगैरह, जो channel art वगैरह क्रिएट किया हूँ, मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ, योर डिज़ाइंस में क्लिक किया और इसके बाद आपको यहाँ पर दिखाता हूँ ये जो आपके सामने अभी जो बनाया और ये वाला, ये सब बहुत सारे मैंने बना के रखे हैं। तो मैं इस पर क्लिक किया एक अपने logo पर और ये logo मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर आप एक एक चीज़ को चेंज कर सकते हैं, एक एक एलिमेंट्स को। तो मैं इसका मान लो कलर चेंज करना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक किया और यहाँ पर कलर में कोई भी कलर सेलेक्ट कर लिया। तो इस तरह से आप इसके कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं, इन सबको डिलीट कर सकते हैं एक एक चीज़ को। यहाँ पर आप कोई और एलिमेंट्स या फिर इमेज, टेक्स्ट कुछ भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ से सेलेक्ट करके, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने, और मान लो कि ये टेम्पलेट्स यूज़ करना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक किया और यहाँ पर देख सकते हैं टेम्पलेट आ गया। मैं इसी को रिमूव करके यहाँ पर मैं खुद का एक logo यूज़ करना चाहता हूँ। मान लो मैं ये वाला logo लगाना चाहता हूँ तो क्लिक किया। अब यहाँ पर मेरा खुद का logo आ गया है यहाँ पर। और यहाँ पर आप चाहें तो टेक्स्ट को भी नीचे, यहाँ पर logo के नीचे टेक्स्ट को रिमूव कर सकते हैं। तो चलिए मैं इसे रिमूव कर देता हूँ, इसका ज़रूरत नहीं है। ये वाला टेक्स्ट भी रिमूव रिमूव कर सकते हैं या फिर एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप कुछ भी कर सकते हैं, खुद से डिज़ाइन कर सकते हैं अपना logo इस तरह से, कोई भी टेक्स्ट यूज़ करना चाहते हैं तो। और मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ अपना एक channel art जो कि मैंने बनाया है। इस पर क्लिक किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा एक जो channel art है जो मेरे चैनल पर लगा हुआ है, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए एक एक चीज़ को आप यहाँ पर से एडिट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे ये वाला टेक्स्ट है तो ये जो छोटा वाला टेक्स्ट देख रहे हैं आप, ये है। ये वाला टेक्स्ट कौन सा है, यहाँ पर ये वाला देख सकते हैं जो बोल्ट कलर बोल्ट में है, तो वो चीज़ मैंने यूज़ किया। अब ये YouTube कहाँ से हमने यूज़ किया है, एलिमेंट्स पर जाएंगे, यहाँ पर YouTube सर्च करेंगे और यहाँ पर आपको बहुत सारे इसके logo मिल जाएंगे। तो मैं ये वाला logo यूज़ किया हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसे आप रिमूव कर सकते हैं, ड्रैग ड्रॉप कर सकते हैं इधर उधर। ये वाला एक एक चीज़ आप यहाँ पर एक एक एलिमेंट्स को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, ऊपर नीचे ड्रैग करके। तो इस तरह से मैंने अपना खुद का एक channel art बनाया है, ठीक है। यहाँ पर बैकग्राउंड आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर ये लकड़ी का दिख रहा है बैकग्राउंड, मैं इसे चेंज करना चाहता हूँ तो इस पर क्लिक किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे जो channel art का बैकग्राउंड है वो वाइट हो गया है, चेंज हो गया है। तो इस तरह से आप कोई भी बैकग्राउंड सेलेक्ट, मैं मान लो ये वाला किया तो ठीक है, आप इस तरह से क्लिक करके सारा बैकग्राउंड आप इसका चेंज कर सकते हैं। तो इस तरह से आप भी अपना यहाँ और ट्रांसपेरेंसी कम कर सकते हैं इससे थोड़ा, हाँ इस तरह से आप ट्रांसपेरेंसी चेक चेंज कर सकते हैं किसी भी एलिमेंट्स का, बैकग्राउंड का, ठीक है। यहाँ पर से पोजीशनिंग वगैरह सब कुछ यहाँ पर फ्लिप कर सकते हैं, कुछ भी फ्लिप किए, ये बैकग्राउंड का फ्लिप है। चलो मैं इसको फ्लिप फ्लिप करके दिखाता हूँ।
मान लो इसको नॉर्मल रखा और इस YouTube को फ्लिप करके दिखाता हूँ। तो इस पर क्लिक किया और फ्लिप किया तो देख सकते हैं आप इस तरह से फ्लिप हो जाता है ऊपर नीचे, मिरर साइड मिरर इमेज में चेंज हो जाता है। और यहाँ पर से बहुत सारा कुछ आप यहाँ पर से खुद के लिए channel art वगैरह, thumbnail, लोगोस यहाँ से आप बना सकते हैं। चलिए मैं आपको कुछ thumbnail दिखाता हूँ अपना। इस पर क्लिक किया और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारा मैंने जो thumbnail बना के रखा है अपने वीडियोस के लिए। जैसा कि आप देखे होंगे मेरे वीडियोस में यही सारे कुछ thumbnail मैंने लगाया हुआ है। एक एक एलिमेंट्स को आपको यहाँ पर से ड्रैग करने का ऑप्शन मिल जाता है। एक एक चीज़ को आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक किया और एडिट किया, देख सकते हैं आप इसका। चलो इसको मैं रिमूव करके दिखाता हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक मोबाइल का इमेज यूज़ किया, उसके बाद स्क्रीनशॉट को ले जाके यहाँ पर रख दिया। ठीक है, तो इस तरह से आप भी अपने YouTube वीडियोस के लिए thumbnail वगैरह बना सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारा कुछ ड्रैग कर सकते हैं। एटीएम मशीन, तो मैं इसको हटा देता हूँ, पहले बॉर्डर को हटाता हूँ। तो बॉर्डर पर क्लिक किया और डिलीट पर ऑप्शन पर क्लिक किया। अब यहाँ से आपको हर चीज़ एडिट करने का ऑप्शन मिल गया है। ये देख सकते हैं आप एटीएम मशीन को मैंने कैसे सेट किया है। तो इस तरह से आप एक एक इमेज, एक एक टेक्स्ट को, एलिमेंट्स को इस Canva डॉट कॉम की मदद से कर सकते हैं। ये चीज़ दोस्तों यूट्यूबर्स के लिए वरदान है। मतलब ये वाला सॉफ्टवेयर हम यूट्यूबर्स के लिए बहुत हेल्प करता है logo वगैरह बनाने में, thumbnail वगैरह बनाने में। इस वेबसाइट पर एक से एक अट्रैक्टिव thumbnail वगैरह बन जाते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये भी मैं एक एक एलिमेंट्स को यहाँ पर ऐड कर करके बनाया हुआ हूँ। थोड़ा टाइम लगता है, 10 से 15 मिनट लग जाता है एक एक thumbnail बनाने में, लेकिन आप जितना समय देंगे आपके सामने उतना ही अच्छा thumbnail क्रिएट होके सामने आएगा।
दोस्तों मुझे पूरा उम्मीद है कि आज आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके लेटेस्ट वीडियो से अपडेट रहने के लिए नोटिफिकेशन आइकन को जरूर दबाइए। वीडियो पूरा अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर से मिलते हैं किसी नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए Jai Hind, जय भारत।